कि या वाचिंग कुक्समार्क बिट संजीव कपूल और अब कोकोनट की जो चीजेइं वो तो हम देखे रहे है तो मैंने क्याकरम प्वनाफ है यहाँ पर मैंने दूद्ध लिया हूआ है और इसको रिड्यूस कर रहे हैं इसके साथ साथ और क्या करना है मुझे 19ra यह मेरे पास में है milk powder, अब यह जो milk powder है, यह ऐसा वैसा milk powder नहीं है, यह actually है coconut milk powder, जिया, coconut milk powder और यह लेकर यह इसके अंदर, दूद के अंदर और इसको अब हमने कर दिया mix, तो यह coconut milk powder, इसके साथ-साथ, अब क्योंकि मैंने normal milk की बात की, तो इसको यह भी एक चीज डालनी, यह भी बड़ी मज़दार होती है, क्या है यह खोया, तो खोय से क्या होता है, इसकी जो consistency है, कुलफी की बढ़िया दानेदार गाड़ी हो जाती है, तो यह देखे, एकदम सडली consistency कैसे गाड़ी हो गई, त ठेढ़ की मज़आ, इbel आट गोणि लानी कोगनट उसमें से जो मलाई निकलती है, ताजी मलाई, वो इसके अंदर, और फ्र यह लेकर इसे जरा यह हमारे पास तैयारी हो रही है नारियल की कुल्फी की और इसके अंदर जब पड़ेगा यह फ्रेश नारियल जी हाँ यह फ्रेश नारियल और यह देखिए मैं क्या करने वाला हूँ इसके अंदर ग्रेटेड कोकोनेट भी थोड़ा डालूगा लेकिन बहुत जाद नहीं क्योंकि मैंने इसके अंदर जो नारियल है वो दूसरा वाला भी डाला हुआ है तो यह इसके अंदर और अब देखे यह कैसे बढ़िया से गाड़ा हो गया है औ और यह चीनी इसके अंदर डाल दी और फ्लेवर वगयरा कुछ नहीं डालना इसके अंदर कोई लाइची यह वो कुछ नहीं वो क्यों क्योंकि जो कोकनट है उसका बड़ा सटल टेस्ट होता है खासतोर से ठंडा होने के बाद तो इसलिए उसमें और कोई स्वाद डालने की जरूरत नहीं है कोई और फ्लेवर डालने की जरूरत नहीं है तो कोई और फ्लेवर इसके अंदर प्लीज ना डालें सिर्फ नारियल का बढ़िया फ्लेवर आने दें और यह इसे ठंडा करके अब कुलफी के मोल्ड में डालें और इसको मज़े से खाएं ना ऐसे नहीं खा इसमें कैसी है दिलिश्यूस बहुती बढ़िया थोड़ा क्रीमी थोड़ा दानेदार क्योंकि खोया भी इसके नदर डला हुआ है और जो कोकुनट है वो तो इस स्टैंडिंग आउट मतलब ऐसा है स्टैंडिंग आउट की आउट्स्टैंडिंग है कुलफी में जो चीजें हमने डाली है उसमें जो कोकुनट का फ्लेवर है उसको ज़्यादा इंटेंस नहीं रखा थोड़ा सा सटल रखिए बढ़िया से रखिए कुलफी टेस्टी लगेगी अच्छा एक चीज़ बताता हूँ अगर पाटी के लिए आपने कुलफी तैयार करनी है ना तो एक दिन पहले से तैयार करें नहीं तो बहुत बारी ऐसे होता है कि डिनर में सब तैयारी हो गई है डिनर खतम हो गया है लोग कुलफी का इंतजार कर रहे है कुलफी बी कि अपने पूस्ताइब नचे कि अपने करें पूस्ताइब यूपराइब भी तोर दो हूए जा राष हुआते हैं